नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल keys to success में। आज हम Mppsc Mains के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर हैं उसके लिए सॉल्व पेपर देखेंगे और इसके लिए जो बुक आई है मार्केट में काफ़ी समय के बाद आई है, जिन्होंने इसको लॉन्च किया वो है दर्पण सिविल सर्विसेज ने। ठीक है, दर्पण पब्लिकेशन की बुक है ये और इसमें जो 1989 से लेकर के 2020 तक के सारे प्रश्न मिल जाएंगे और प्रश्न मिलने के साथ साथ आपको सॉल्यूशन भी मिलता है। न्यू पैटर्न के आधार पर बनाई गई है, तो इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए उसके बारे में पूरी जानकारी आपको बता देंगे। मेन मेन इसके पेजेस दिखा देंगे आपको कि इन्होंने किस प्रकार का कंटेंट कवर किया हुआ है अपने बुक में। ठीक, इस बुक के बारे में पूरी जानकारी लेने के लिए video के अंत तक बने रहें। ठीक है, video स्टार्ट करने से पहले बता दें कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, video को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने दोस्तों तक video को शेयर करके ये ज़रूर बताएं कि यहाँ पर बुक का रिव्यू किया जाता है और सभी एग्ज़ाम के लिए जो बुक आती है उनका रिव्यू किया जाता है। पटवारी के लिए जितनी भी बुक आई है अभी मार्केट में, खासकर सामान्य प्रबंधन के लिए, ठीक है, तो इनका भी रिव्यू कर दिया गया है, तो आप देख लीजिए जा कर के कौन सी बुक बेस्ट है, कौन सी लेना चाहिए प्रबंधन के लिए। स्पेशली प्रबंधन की अगर आप लोग अलग लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। ऑल इन वन लेने से कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि वहाँ पे कंटेंट उतना नहीं मिलेगा जितना मिलना चाहिए आपको। तो इसके बुक के बारे में फ्रंट पेज देख लीजिए, यहाँ पे जो इंडेक्स बना हुआ है, यहाँ पे पेपर वाइज इन्होंने कवर किया हुआ है, जिसमें कि प्रथम प्रश्न पत्र के पार्ट ए में इन्होंने पूरे इतिहास को ले लिया है, जिसमें प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक और मध्य प्रदेश का इतिहास और मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतें, जो आपको पता है ट्वेंटी ट्वेंटी के सिलेबस में शामिल किया गया। पार्ट बी में फिर वही है जियोग्राफी और डिजास्टर मैनेजमेंट, वाटर मैनेजमेंट आता है इसमें। ठीक है, भूगोल की आधुनिक तकनीक भी शामिल किया गया था। तो पार्ट वाइज शामिल किया गया है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा पूरा सिलेबस आपको यहाँ पे नजर आता है। और उसके अलावा आपको अनसॉल्व लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि आपको यहाँ पर क्वेश्चन सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं मिल रहा है, आपको क्वेश्चन के साथ सॉल्यूशन भी मिल रहा है। तो यहाँ पर आप पहला देख लीजिए कि पहला जो पेजेस है ये स्टार्टिंग में मैंने उठाए हैं, तो ये भारत का राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक सांस्कृतिक इतिहास हड़प्पा सभ्यता से लेकर के दसवीं शताब्दी तक का इतिहास से संबंधित जितने भी क्वेश्चन थे, जिस भी ईयर में जो भी पूछा गया उसको कवर किया गया यहाँ पर। तो मनु संहिता पूछा गया था 1991 में और 2014 से लेकर के 2020 तक ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया। तो अक्सर क्या होता है कि यहाँ पर क्वेश्चन बहुत रिपीट होते हैं, अगर आपने अच्छे से एनालिसिस किया होगा तो, अन्यथा तो आपको फिर पता नहीं होगा। ठीक है, तो मनु संहिता के बारे में तीन पॉइंट आपको अच्छे मिलते हैं और अच्छे पॉइंट मिलने के साथ साथ आपको एक अच्छा उत्तर लिखने के जो आवश्यक जो कंटेंट चाहिए होता है वो आपको यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, तो पुरुषार्थ चातुष्टय ये देखिए यहाँ पे 2010 में पूछा गया था और 2020 में भी पूछा गया। तो इसी प्रकार से क्वेश्चन रिपीट होता है। आपको पता है जब कंटेंट पता है तो फिर आप तीन पॉइंट लिख के आएंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे।
तो यहाँ पे जैन धर्म के सिद्धांत पूछे गए थे, तो फिर इस प्रकार से फ्लो चार्ट भी उन्होंने बताया जो कि काफ़ी अच्छा है, ठीक है। आगे चलेंगे, स्रोत सूत्र पूछा गया 2020 में, उसको कवर किया गया है। और एक फाइव मार्कर देख लेते हैं यहाँ पर, फाइव मार्कर को कैसे कवर किया इन्होंने। एक क्वेश्चन है फाइव मार्कर का 2014 में पूछा गया है, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की उपलब्धियों पर प्रकाश डालना है। क्वेश्चन को समझना है, अगर आप लोग मेंस आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो आपको समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन की डिमांड क्या है। पहली बात, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की बात कर रहे हैं, उनकी उपलब्धियाँ बतानी है और अच्छे से प्रकाश डालना है उसके ऊपर, ठीक है। तो गुप्तकाल की बात की जा रही है और उसके स्रोत बताने पड़ेंगे, भूमिका बनानी पड़ेगी, स्रोत आएगा, फिर उसके बाद उसकी बॉडी आएगी, फिर बाद में एक अच्छा सा निष्कर्ष देंगे आप। तो इन्होंने फिर भूमिका लिख दी, भूमिका को भी पढ़ करके आप बता देते हैं कि गुप्त काल में समुद्रगुप्त के बाद एक शक्तिशाली शासक के रूप में चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल कब से कब तक था, 375 ईस्वी से 415 ईस्वी के मध्य था और यह समृद्ध शासक प्रतीत हुआ। देखिए ईयर आपको याद है तो भी ठीक है, और ईयर अगर याद नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको ऐसे हर चीज़ का ईयर तो याद नहीं होगा, मेन आंसर राइटिंग है, बहुत ज़्यादा जब तक आपने रिवीजन नहीं किया हो तब तक आपको याद नहीं होता है। प्रीलिम्स के टाइम जब आप फैक्ट पढ़ते तब याद नहीं रहता, तो फिर ये मेंस है, ठीक है। तो ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की उपलब्धियाँ बताई गई है, तो इस प्रकार से ही आपको डिवाइड करना पड़ता है, डाइवर्सिफाई करना पड़ता है आंसर को, कि प्रशासनिक बताएंगे अलग, सैन्य बताएंगे, साम्राज्य विस्तार बताएंगे, सांस्कृतिक उपलब्धि बताएंगे और कला और स्थापत्य की बातें बताई जाएगी। तो यहाँ पर आपको प्रशासनिक उपलब्धियाँ दिख रही हैं, यहाँ पे अंदर का कंटेंट पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, आपको हेडिंग से ही समझ में आ जाएगा कि चीज़ें क्या लिखी गई। अब सैन्य विजय में इन्होंने बताया पूर्व में बंगाल शासक को जीता और शकों को हराया, तो शकों को हरा करके यहाँ पे फिर विक्रम संवत की शुरुआत की गई थी, अगर यदि आपको पता होगा तो। इस प्रकार की जो मेन मेन आपको आंसर मतलब कंटेंट चाहिए होता है वो ऑलरेडी लिखा हुआ है। अब यहाँ पे मेहरौली अभिलेख या स्तंभ लेख ऑलरेडी जोड़ दिया इन्होंने। इसकी प्रमुख विशेषता भी है मेहरौली अभिलेख की कि इतना हजारों साल पुराना लोहे से बना हुआ स्तंभ लेख है और उसके बाद इसमें जंग क्यों नहीं लगा है, तो इसका कारण आप लोग कमेंट में बताएंगे अगर आपको पता हो तो, ठीक है। तो इस प्रकार से बुक का कंटेंट तो काफ़ी अच्छा नज़र आता है। सिर्फ फाइव मार्कर की बात ही नहीं करेंगे, इलेवन मार्कर में भी बहुत अच्छा कंटेंट इन्होंने लिया हुआ है और इनके द्वारा कभी ना कभी आंसर राइटिंग करवाई गई होगी, इस वजह से इनको एक अच्छा प्रस्तुतिकरण कैसा होता है आंसर का उसके बारे में पता है। देखिए एकदम जैसा आप लोग को एग्जाम में लिखना वैसा ए टू जेड चीज़ें तो नहीं मिलेगी, कुछ ना कुछ आपको मिल जाएगा कि यहाँ पर ये चीज़ भी ऐड कर सकते थे, इसको भी ऐड करना चाहिए था, वो सारी चीज़ तो फिर आप लोग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, ठीक है। तो कुछ ना कुछ तो छूट ही जाएगा, फिर सारी बुक अपने आप में कंप्लीट नहीं होती है, आपको एडिशनल कुछ ना कुछ करना पड़ता है। लेकिन जितना इन्होंने कंटेंट कवर किया हुआ है वो बहुत अच्छा है। अभी तक की जितने भी सॉल्यूशन वाली बुक आई है उसमें सबसे बेस्ट अगर कोई बुक मानी जाएगी तो वो यही है, क्योंकि नाइनटीन एक तो 1989 से लेकर के अभी तक के प्रश्न कवर कर रहा है, ऊपर से फ्लो चार्ट भी बहुत अच्छा यूज़ कर रहा है और 2020 के पैटर्न पे है, 2020 के पैटर्न पे अभी महावीर की आई है, ठीक है।
लेकिन अदर की नहीं आई है, तो यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा मिल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे इलेवन मार्कर का एक क्वेश्चन देख लेते हैं। इलेवन मार्कर में क्वेश्चन क्या है, इसको थोड़ा जूम कर लीजिए। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए क्या तरीके अपनाए, तरीके बताने हैं, ठीक है, और विस्तार से व्याख्या करना है उसकी। 2014 में पूछा गया है। तो कथन से स्टार्ट किया इन्होंने कि बौद्ध धर्म के इतिहास में धर्म के संस्थापक महात्मा गौतम बुद्ध के पश्चात केवल अशोक को ही सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है, शत प्रतिशत सत्य है। तो आप क्वेश्चन को किसी भी तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि इन्होंने जैसे किया वैसे ही आप लोग करें। आपको जो सूटेबल लगता है वैसे स्टार्ट कीजिए, लेकिन अच्छी भूमिका बनानी चाहिए, ठीक है। अब फिर इन्होंने यहाँ पे स्रोत के रूप में बताया कि सिंहली अनुश्रुति के अनुसार दीपवंश और महावंश के अनुसार इसमें उल्लेख किया गया है, ठीक है। तो अशोक के समय का जो साहित्य है या स्थापत्य है, अभिलेख है, उसके बारे में आप लोग मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। स्रोत तो कुछ भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ साहित्य लिखिए, स्तंभ लेख अभिलेख भी हो सकते हैं, क्योंकि अभिलेख में भी जानकारी मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो उपाय उसने अपनाए थे ये दिख रहा है यहाँ पे कि अशोक की धम्म नीति, धम्म यात्रा, धम्म प्रचार, धम्म हेतु महामात्रों की या पात्रों की नियुक्ति की थी। बौद्ध संगीति हुई, शिलालेख का स्थापना हुई, स्मारक का स्तूप का निर्माण हुआ, गुफा का चार गुफाएं बनवाई थी इन्होंने, पता है बराबर की पढ़ाई पहाड़ियों में। तो ये सब इन्होंने किया गया था और इसके यहाँ पर इन्होंने देखिए एक्सप्लेनेशन दिख जाएगा यहाँ पर, और फिर लास्ट में इन्होंने एक निष्कर्ष दे दिए किस प्रकार से किया गया, ठीक है। तो ये तरीके अपनाए गए थे। तो फिर यह लास्ट में आपको ये भी बताना चाहिए था कि किस राइटर ने क्या बोला है, ईश्वरी चंद उपाध्याय ने क्या बोला है, या फिर गौरीशंकर ओझा ने क्या बोला है। ऐसे जो राइटर होते हैं जिन्होंने हिस्टोरी हिस्टोरियन है बेसिकली वो लोग, तो यदि उनको आप मेंशन करके बताएंगे, रोमिला थापर को मेंशन करेंगे, जो भी आपको पता है, जो भी आपके पास नोट्स है उसमें अगर है तो उसको आप कंटेंट को यहाँ पे डालेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलने की पूरी संभावना होती है। अच्छा आंसर राइटिंग अगर नहीं पता है तो आप लोग ज़रूर पूछ लीजिएगा, आपको बताया जाएगा। हमारा जो टेलीग्राम का ग्रुप चल रहा है उसके ऊपर आपको जानकारी दी दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इलेवन मार्क का भी दिखा दिया गया, ठीक है। आगे चलेंगे इसमें तो ये देखिए यहाँ पर संभावित प्रश्न तो मिल ही जाते हैं, लेकिन इसके अलावा यहाँ पर जो मेन चीज़ मुझे बहुत पर्सनली अच्छी लगी वो ये है कि इस यूनिट से संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की बात की जा रही है और अन्य राज्य लोक सेवा आयोग मतलब छत्तीसगढ़ पीएससी हो सकता है या फिर जो भी पीएससी मतलब अदर स्टेट की पीएससी की बात की जा रही है, तो वहाँ के जो क्वेश्चन पूछे गए वो इन्होंने यहाँ डाल दिए। तो आप लोग को प्रैक्टिस करनी है तो यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया भाई, पहला क्वेश्चन कि आई एस में पूछा नाइनटीन नाइन्टी सेवन में कि सांची के महान स्तूप की स्थापत्यात्मक एवं कलात्मक विशेषताएं बताना है। तो बताइए सांची के स्तूप को किसने बनाया, फिर उसकी स्थापत्य कला किस प्रकार की कला की विशेषता बतानी है, उसमें किस प्रकार की चीज़ें, शुंग वंश और अशोक का योगदान जो किया गया है उसमें, वो सब आपको बताना पड़ेगा, अच्छे से शब्दों में लिखेंगे। एक सौ बीस शब्दों का रहता है वहाँ पर, लेकिन आपको तो यहाँ पर एक फाइव मार्क में लिखना है। यदि फाइव मार्कर का क्वेश्चन है तो फिर आपको दस लाइन में लिखना है और इलेवन मार्कर तो फिर अच्छे से एक्सप्लेन करके दो पेजेस में लिखिए। और ये तो आपको जो रिपीट क्वेश्चन है जो मतलब अलग अलग स्टेट में पूछा गया, जैसे देखिए C G P S C, U P P S C में पूछा गया। और उसके अलावा संभावित प्रश्न भी इन्होंने लिखे गए हैं लास्ट में कि यहाँ से इस यूनिट से कितने संभावित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो ये देखिए न सिर्फ three marker, five marker, eleven marker सब कुछ मिलता है। अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। चोलकालीन स्थापत्य, चोलकालीन स्थानीय स्वशासन पर लेख लीजिए, फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत फेवरेट क्वेश्चन है पीएससी का, तो ये हमेशा पूछा जाता है। तो इसको अच्छे से तैयार कीजिए इलेवन मार्कर में, तो इलेवन मार्कर में से नौ नंबर तो आपको पक्के होना चाहिए। देखिए यही बात तो होती है, अच्छे से तैयारी का मतलब यही होता है जो क्वेश्चन हाईलाइटेड होते हैं खासकर उनको इतने अच्छे से तैयार कर लिया जाए कि यदि अगर वो पूछ वो पूछ लिया उसने तो हम इतना अच्छा लिख के आए कि एटलीस्ट उसमें जो नंबर मिलते हैं मैक्सिमम पॉसिबल वो चीज़ तो अपने को मिले। अगर उतने नहीं भी मिले तो आधा नंबर कम मिले, लेकिन साढ़े आठ नंबर तो मिल जाए, ये कहने का मतलब है और कुछ नहीं। एम पी एस टी के भी यहाँ पे क्वेश्चन मिलेंगे क्योंकि आपको बता दिया था अभी यूनिट फोर उन्होंने ऐड किया है इसमें, तो हिस्ट्री में एमपी का भी है और इंडिया का भी है, वर्ल्ड का तो हटा ही दिया, आपको पता ही। तो यहाँ पे देख लीजिए, देखिए ये क्वेश्चन एक दिखाते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल का संक्षिप्त में विवरण देना है और कब कब रिपीट हुआ है। सबसे पहले तो आए 1994 में, फिर उसका आया 2008 में, 2009, 2016। अब इस क्वेश्चन को यदि आप तैयारी नहीं करोगे, पढ़ोगे नहीं, तो फिर आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं होगा। तो इसको इस प्रकार के जो भी क्वेश्चन होते हैं इनको सबको तैयार कीजिए अच्छे से, जो रिपीटेड क्वेश्चन है उनको सबसे पहले तैयार करके रखिए, ठीक है। अपने हिसाब से भी का अप्रोच और स्ट्रेटजी बनाई है उसको उस हिसाब से काम कीजिए, तभी आप लोग सफल होंगे, अन्यथा फिर वही है कि आप भी उन लोगों की भीड़ में शामिल हो जाएंगे जो रिमेंस की बात करेंगे। देखिए एक बार फेल हो गए है तो आप अपने आप से मान के चलिए कि भाई हम फेल हो गए और उसी एग्जाम को फिर से पास करने की कैसे बात है, आप सोच सकते हैं, कुछ लोग ऐसा सोच रहे हैं। देखिए जो लोग पास हुए वो उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं, और जो लोग एडिशनल मेंस देने जा रहे हैं उन लोग को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं, ठीक है। ये एडिशनल वाले यदि जो सफल हुए मेंस में उनसे जो भी सलाह चाहिए होगी आप लोग निःशुल्क सलाह ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, ठीक है। और आगे से ध्यान रखिए कि आपको अच्छी कड़ी मेहनत करनी है, उसी हिसाब से आपको सफलता प्राप्त होगी। इस प्रकार से आप अनुचित मांग करने से कुछ हासिल नहीं होना ज़िंदगी में, ठीक है। तो यहाँ पर सभी पेपर में आपको सब कुछ जानकारी मिल जाती है। देखिए यहाँ पे ज्योग्राफी में इन्होंने मैप बना के दिया हुआ है और मैप अच्छी बात है, ये सिर्फ आपको पता चलना चाहिए कि कौन से क्वेश्चन में कैसा मैप बनेगा। देखिए स्टेलेक्टाइट और स्टेलेक्माइट पूछा था ये 2017 में, तो उसका चित्र बना के बता दिया है, ठीक है। तो ये किस प्रकार की प्रक्रिया है आपको पता होना चाहिए और कैसे निर्मित होती है, और उसका आपको फाइव मार्कर बताना था। तो फाइव मार्कर में अभी तो जगह कम बची है, तो फिर आप उसका चित्र कैसे बनाएंगे, ये सब बड़ी सबसे बड़ी समस्या है।
तो कुछ नहीं, छोटा सा डायग्राम आप साइड में बना सकते हो, उसके लिए थोड़ा सा जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक चीज़ें सामने आएगी नहीं, क्योंकि साफ भी दिखना चाहिए, प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो सभी के आपको संभावित प्रश्न मिलते हैं और पिछले सालों में जो पूछे गए प्रश्न यहाँ पे मिलते हैं। तो जो जियोग्राफी के क्वेश्चन है जो यूपीएससी और स्टेट पीएससी में पूछे गए, देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। और इसके बाद फिर आपके इसके संभावित प्रश्न भी मिल जाएंगे। तो ये ऑलरेडी, ठीक है, अपना वीडियो बारह मिनट का हो गया है। तो सभी पेपर ऐसे ही है इसके। अब ये जियोग्राफी का आपको दिखा रहे थे, इसके बाद आपको साइंस का भी देख लीजिए, इसमें आगे चलेंगे तो साइंस भी मिल जाएगा इसमें। ये देखिए, ये पॉलिटी का है, तो पॉलिटी में भी वही चीज़ मिल जाएगी। तो आगे और दिखा देते हैं आपको, एक एक पेज दिखा देते हैं ताकि आपको एक जनरल आइडिया हो जाए। और ये बुक आपको लेना है मार्केट में तो काफ़ी महंगी है, सिक्स छः सौ निन्यानवे की है। अलग अलग जगह पे आपको अलग अलग रेट मिलेगा और मतलब डिस्काउंट तो अलग अलग ही होता है सभी ज़िले में, कहीं ट्वेंटी परसेंट, कोई थर्टी परसेंट, कोई फिफ्टीन परसेंट मिलेगा। तो बैतूल से अगर यदि आप लेना चाहें तो ट्वेंटी परसेंट के आसपास का डिस्काउंट मिल जाएगा आपको, फिफ्टीन टू ट्वेंटी। तो आप भगवान बुक डिपो से ले लीजिएगा, ठीक है। लिंक रोड पर ही शॉप है और कोठी बाज़ार में भी शॉप है, तो वहाँ से आप ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको यूनिट फोर पेपर टू में दिख रहा है। यहाँ देख लीजिए कि भाई कौटिल्य के बारे में राम मनोहर लोहिया, मोहनदास करमचंद गांधी दो हज़ार बीस में जो क्वेश्चन पूछे गए उसके बारे में इन्होंने लिख के दे दिया। तो इससे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं आप, यहाँ से लिखिए, देखिए, समझिए। सॉल्यूशन तो लेना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर आपके पास बुक नहीं है सॉल्यूशन की, कोई भी बुक नहीं है तो ये बुक ले लीजिए, बहुत अच्छी बुक है। एक महावीर की आती थी जो कि कंपटीशन में काफ़ी अच्छी थी और सॉल्यूशन बहुत अच्छा था उसका, लेकिन वो सिर्फ दो हज़ार चौदह से दो हज़ार बीस तक का दे रहे हैं और यहाँ पे नाइनटीन एट्टी नाइन से लेकर मिल रहा है। तो फिर आप सोचिए, आप खुद ही सोचिए कि क्या चीज़ सही है। देखिए हमारा काम तो है फेयर, एक निष्पक्ष रूप से रिव्यू करना, क्योंकि हमको किसी राइटर की तरफ से कुछ तो मिलता नहीं है। बस ये है कि आप लोग जो पैसा लगाने वाले बुक परचेस करने में, वो आपका सही जगह पैसा खर्च होना चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे कोई पूरी बुक भी उठा के नहीं छाप दे रहे हैं, उसके ऊपर पूरा वीडियो नहीं बना रहे हैं कि किसी को कोई परेशानी हो। यहाँ पर हम बस कंटेंट दिखा रहे हैं कि कहाँ पर क्या चीज़ हो सकती है, ठीक है। तो फेयर एंड फेयर इनफ तरीके से काम है किया गया है। और बुक को यहाँ पर आप देखिए संचालन और इसकी रोकथाम बताइए, दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है ये, अपना केमिस्ट्री से संबंधित था, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि आप यहाँ पर नए हैं तो, ठीक है। Thank you so much for watching. और बुक आपको जहाँ से भी लेना चाहे ले सकते हैं, ठीक है। Thank you.